ओम शान्ती विजय माला का दाना बनने के लिए हम गॉडली स्टूडेंट्स उचे से उचे शिक्षक से उचे से उची पढ़ाई पढ़ रहे हैं ऐसी पढ़ाई जो हमने आधा कल्प नहीं पढ़ी ऐसी पढ़ाई जो इस युग में पढ़कर हम पूरे 21 जनम तो क्या 84 जनम तक इसकी प्राप्ती करने वाले हैं आईए रिवाईस करते हैं आज के 26 मई 2022 के महावाक्यों को आज के मुरली के अनुसार श्रिव बाबा की महिमा नई बातें सुनाते, श्रिव रचते, बेहद का वर्षा देते, ज्यान की शिक्षा देते सहच राज्योग सिखलाते, वापस शान्ती धाम ले जाते, सर्विस के लिए डारेक्शन देते विश्व का मालिक बनाने के लिए शिक्षा देते सुष्टी चक्र कैसे फिरता यह विस्तार से समझाते निश्चे बुद्धी आत्माओं को किन किन बातों पर निश्चे अवश्चे होगा संगम युग के समय पर परमात्मा हमारा बाप है हम उनके संमुक बैठे हैं बाप राज्योक सिखा रहे हैं वहे हम आत्माओं से बात करते हैं, शिक्षक बन हमें राज्योग की शिक्षा देते हैं, बाप देही अभिमानी बनाकर साथ ले जाएंगे, सत्गुरु बन हमें शान्तिधाम वापस ले जाएंगे. क्या होने से क्या होता है? चित्रो पर समझाने से मज़ा आता, राज्योग सीखेंगे तो विजे माला में पिरोय जाएंगे, सच्ची कमाई करने से सच खंड का मालिक बनते, उची स्थिती के आसन पर रहने से माया नहीं आती, अभी सच्ची कमाई करेंगे तो सच खंड में ही बनेंगे आज की मुर्ली के अनुसार गायन इस प्रकार है प्राचीन भारत तुम मात पिता हम बालक तेरे भ्रकुटी के बीच चमकता है अजब सितारा आत्माएं और परमात्मा अलग रहे बहुकाल हम बच्चे संगम युग पर क्या करते हैं? वर्सा पाते, पुरुशार्थ करते, राज्योग सीखते, सच्ची कमाई करते आज की मुर्ली के अनुसार हम बच्चों के टाइटल्स पांडव, शान्ती दूत, माया जीत, महान आत्मा, सिकी लधे बच्चे हम ब्रामन आत्माओं का ओक्यूपेशन क्या है? शान्ती दूत बनकर सबको शान्ती का दान देना किन बातों की धारणा करनी है? पावन बनना है, बाप की शिक्षाओं को अच्छी रिती धारणा में लाना है बाप जो उस्ताद है उसकी याद में रहे माया जीत बनना है बाप से बेहत का वर्षा लेने के लिए बाप की शिक्षाओं पर पूरा ध्यान देना है सचखंड का मालिक बनने के लिए बाप से सच्ची कमाई करनी है ये थी आज की मुरली की विशेश बाते परम प्रिये बाप हम बच्चों की खातिर है अपना परमधाम छोड़कर इस रिष्टी पर हमें माया जीत विकर्मा जीत जगत जीत बनाने के लिए उची से उची शिक्षा दे रहे हैं अब हम आत्माओं का कर्दव्य है पढ़ाई अच्छी रिती पढ़कर श्रिव बाबा की याद से कमाई में जुट जाएं और सत्यूग में उच्पद की प्राप्ती के लिए तीवर गती से पुरिशार्थ करें ओम शान्ति